नमस्कार, मैं Girjesh Chauhan web designing के इस video tutorial में आप सभी का स्वागत करती हूँ। और आज जो टॉपिक हम देखने वाले हैं वो है CSS box model. Box model मतलब कि हम यदि कोई डिवीजन बनाते हैं, कोई पैराग्राफ, कोई हेडिंग या इवन बॉडी, मतलब कि हम कोई भी एलिमेंट लेते हैं तो उसको यदि हम एज अ बॉक्स कंसिडर कर रहे हैं तो उसकी Height, Width और साथ में Margin, Padding और Border से उसके डायमेंशंस पर क्या फर्क पड़ता है ये देखने जा रहे हैं। तो आइए शुरुआत करते हैं। सबसे पहले मैं ओपन कर रही हूँ नोटपैड एंड यहाँ पर एक प्रोग्राम बना रही हूँ। मान लीजिए उसमें मैंने सिर्फ बॉडी सेक्शन डाला। ज़रूरी नहीं कि हम हर html प्रोग्राम में हेड और बॉडी डालें ही डालें। तो मैं बना रही हूँ html प्रोग्राम जिसमें सिर्फ बॉडी सेक्शन है एंड यहाँ पे सोचा कि चलिए एक बॉक्स बनाते हैं। तो बॉक्स बनाने के लिए मैं यहाँ पे कोई भी डिवीजन बना सकती हूँ, इवन बॉडी की Height और Width दे सकती थी। तो फाइनली मैं अभी दे रही हूँ एक डिवीजन ताकि मैं इसके बैकग्राउंड कलर के साथ पूरी टेस्टिंग कर सकूँ, considering it as a box. तो यदि मैं डिव की आईडी दे रही हूँ, मान लीजिए टेस्ट, और यहाँ पे मैंने किया स्लैश डिव। तो एक बात याद रखिएगा, डिवीजन में जब कुछ नहीं होता है, जब उस एलिमेंट के अंदर कुछ है ही नहीं, तब उसकी स्टाइलिंग करने में अगर आप उसका बैकग्राउंड कलर दे के देख रहे हैं, बॉर्डर्स दे के देख रहे हैं और आपका आउटपुट नहीं दिख रहा, तो समझिएगा इस चीज को कि यदि डिवीजन में कोई एलिमेंट है ही नहीं तो बाय डिफॉल्ट उसकी Height जीरो पिक्सल्स होती है। आइए इसको टेस्ट भी कर लेते हैं। तो इसके लिए मैं इंटरनल, एक्सटर्नल या इनलाइन यहीं पे स्टाइल दे सकती थी। तो अभी के लिए मैं यहाँ पे हेड सेक्शन बना रही हूँ और उसके अंदर स्लैश हेड और हेड के बीच में स्टाइल टैग दे रही हूँ और वहां पे आईडी टेस्ट, मतलब कि जिस डिवीजन की आईडी टेस्ट है उसके लिए सारी स्टाइलिंग देने वाली हूँ। तो मैंने डाला स्टाइल टैग और स्लैश स्टाइल। इसके बीच में जो भी एलिमेंट होता है, जैसे कि बॉडी है, तो बॉडी एलिमेंट के लिए यदि आप कोई स्टाइल देना चाहते हैं तो आप ऐसे दे सकते हैं, जैसे कि मैं चाहती हूँ कि बॉडी का बैकग्राउंड कलर रेड रहे।
एक स्टाइल हुई। देन एलिमेंट्स हो सकते हैं तीन प्रकार के, या तो एलिमेंट्स नहीं, सेलेक्टर्स हो सकते हैं तीन प्रकार के, कि या तो आप यहाँ पे टैग नेम दें और उसके लिए स्टाइल दें, या आईडी दें या क्लास दें। तो फिलहाल हमारे पास आईडी है टेस्ट, तो आईडी को रिफर किया जाता है सीएसएस में हैश से। तो मैं दे रही हूँ हैश टेस्ट के लिए background dash colour colon white, और फिलहाल मैं सिर्फ इतना ही टेस्ट करना चाहती हूँ। तो प्रोग्राम को किया मैंने सेव, मान लीजिए C S S underscore box underscore model dot H T M L नाम से, और फिर पहुंची मैं किसी भी web ब्राउजर पे जैसे कि क्रोम, और यहाँ कंट्रोल ओ से मैंने ओपन करा फाइल को C S S box model. तो यहाँ बॉडी का बैकग्राउंड कलर जो मैंने रेड दिया था वो तो मुझे दिख रहा है, लेकिन एक और डिव था टेस्ट नाम का जिसका बैकग्राउंड कलर मैंने यहाँ से दिया था वाइट, वो नहीं दिख रहा। तो इसका सिर्फ और सिर्फ एक कारण है कि किसी भी डिवीजन में यदि एलिमेंट ही नहीं है तो एलिमेंट ना होने के कारण उसकी कोई Height नहीं होती। तो यहाँ पे आप बैकग्राउंड कलर देते, इसकी Border देते, जैसे कि ये सेव किया, यहाँ पहुंची एंड रीलोड किया, तब जाके आप देख पाए। क्यों? क्योंकि अब इसकी Height बनी, because Border जो है वो भी Height और Width दोनों में अपनी Width को इंक्लूड करती है। तो इसलिए यदि आपको कभी आपका डिवीजन नहीं दिखता तो याद रखें कि अगर वो एम्प्टी है तो एटलीस्ट उसमें एक non breaking space M percent N B S P करके एलिमेंट जरूर डालें ताकि आपको उसकी Height दिखे तो। और बाकी तो ऐसा है कि आप डिवीजन में जितने एलिमेंट्स डालते जाएंगे आपकी Height उतनी बढ़ती जाएगी। फॉर एग्जाम्पल यदि मेरे पास ये एक पैराग्राफ है जो मैंने नौ दस बार डाल दिया, सेव किया, रीलोड किया, तो मेरे पास बॉडी है रेड बैकग्राउंड में एंड उसके बाद उस पर डिव है टेस्ट जिसका बैकग्राउंड कलर है वाइट। इसकी Height बाय डिफॉल्ट उतनी होती है जितना इसमें कंटेंट होता है और Width हमेशा हंड्रेड परसेंट होती है। आप चाहें तो इस Width और Height को चेंज कर सकते हैं। फॉर एग्जाम्पल Width को मैं कर रही हूँ सत्तर प्रतिशत। आप पिक्सल्स में भी इस Width को दे सकते हैं या परसेंट में दे सकते हैं। Width ज्यादातर यदि हम परसेंट में देंगे तो ये एक रिस्पॉन्सिव डिजाइन रहेगा कि आपके पास जितना भी बड़ा मोबाइल है, टैब है, लैपटॉप है, स्क्रीन है, तो उसके 70% में अगर हम सोच रहे हैं तो we should always give it in percentage, ताकि उतने ही परसेंटेज में ये समा जाए। सेव किया, एक बार आके आउटपुट देख लेते हैं। तो Width 70% में हमें ये दिख रहा है। यदि हम Border का कलर अलग कर लेंगे तो शायद हमें क्लियर होगा और अच्छे से कि Border कितनी Width ले रही है। तो अब किया मैंने सेव, फिर से किया रीलोड, तो ये देखें रेड then green colour की Border है हमारे पास और फिर वाइट कलर का बैकग्राउंड है और इसकी Width है 70%। Height फिलहाल उतनी है जितना आपके पास कंटेंट है, पर आप चाहें तो इस Height को बढ़ा सकते हैं। लाइक मैं दे रही हूँ 700 पिक्सल्स। तो अब मेरे पास वाइट डिवीजन की Height इतनी है। तो फिर से कह दूं कि Width आप परसेंटेज में दे तो ज्यादा अच्छा होगा, बाकी ऐसा कोई कंपल्शन नहीं है, आप ये भी पिक्सल्स में दे सकते हैं। Height प्रॉपर्टी से आप कंटेंट की Height बता सकते हैं, because आपका बाय डिफॉल्ट जो Height होता है वो डिवीजन में जितना कंटेंट होता है सिर्फ और सिर्फ उसके बराबर होता है। यदि मैं इस Height को 200 पिक्सल्स देती, सेव करती, तो मेरा डिवीजन की Height उतनी ही रह जाती जिसमें बैकग्राउंड कलर आता एंड बाकी मुझे ओवरफ्लो होता हुआ मटेरियल सा दिखाई देता। नेक्स्ट जो प्रॉपर्टीज है वो है Margin और Padding. तो Margin और Padding का हम अंतर समझने के लिए पहले मैं इसकी Height सही कर दूं, लाइक 600 पिक्सल्स कर देती हूँ। सेव किया, यहाँ आके किया रीलोड एंड अब Padding का अर्थ होता है इंटरनल Margin. इंटरनल Margin की ये, मतलब ये कि इस डिवीजन के अंदर अभी जो हमें कंटेंट दिख रहा है वो बिल्कुल चिपका हुआ दिख रहा है एंड हम चाहते हैं कि नहीं वो थोड़ा दूर होता, तो उसके लिए मैं देती इसमें प्रॉपर्टी Padding. अब यदि मैं Padding अकेला लिखती हूँ तो इसका मतलब होता है padding left, right, top and bottom सारी, और इसको यदि मैं दे देती हूँ 10% तो 10% अंदर से लिखना शुरू होगा। और बॉक्स मॉडल में एक तो बहुत ही जरूरी चीज है जो मैं आप लोगों को नोटिस करवाना चाहूंगी, वो ये कि बॉक्स में हमेशा Border, then padding और Margin, इन सब की Width और Height इंक्लूडेड होती है। तो यदि अभी हम सोच रहे थे कि हमारी Width है 70%, तो 10% Padding from left and 10% Padding from right जुड़ चुकी है हमारे साथ, और हमारा जो डिवीजन अभी हमें इतना दिख रहा है वो अब होने वाला है 90% का, क्योंकि 70 plus Padding left 10 and Padding right 10 plus Padding top और बॉटम भी होगा तो वो Height में इंक्लूड करेगा। तो आइए देखते हैं इस बार कितना चेंज होने वाला है। रीलोड कर रही हूँ F5 से एंड अब देखें Padding हमें टॉप से मिली, लेफ्ट से मिली, राइट से भी मिली है, वो दिखाई नहीं दे रही because इतना कंटेंट नहीं है, अदरवाइज कंटेंट बिल्कुल Border तक नहीं जाता और 10% पे आके रुक जाता। तो ये है Padding प्रॉपर्टी जिससे हम इंटरनल Margin देते हैं। और अगर मैं इसके बजाय देती, अच्छा एक और चीज, Padding प्रॉपर्टी में जैसा कि मैंने कहा आप लेफ्ट राइट बॉटम टॉप सबको अलग-अलग दे सकते हैं, या अगर साथ में भी देना चाहते हैं तो आप कुछ ऐसा कर सकते हैं जैसे कि Padding टॉप से आपकी क्लॉक को शुरू करें आप और फिर क्लॉकवाइज डायरेक्शन में चलें। तो मैं चाहती हूँ टॉप में रहे 20 पिक्सल्स, then right से रहे 10%, then नीचे से भी यदि मैं 20 पिक्सल्स और 10% ही फिर लेफ्ट से चाहती हूँ, तो आप इतने पे ही रुक सकते हैं। सेव करें और रीलोड करें। तो अब देखें ऊपर से 20 पिक्सल्स, दाएं बाएं से आपको मिल रहा है 10% और नीचे से भी ये 20 पिक्सल्स है। तो ये हुआ। एंड then अब हम देख लेते हैं Margin प्रॉपर्टी को। तो मैं दे रही हूँ Margin, एंड Margin में भी again top left right bottom आप चारों प्रॉपर्टीज लगा सकते हैं। फॉर एग्जांपल इस बार हम Margin लेफ्ट लगा ही लेते हैं। एंड Margin लेफ्ट में यदि दिया मैंने 5%, तो ये वो Margin है जैसा कि हम कॉपी में लिखते हैं और सोचते हैं कि 5% की Margin छोड़ के लिखेंगे, तो आपका ये जो वाइड डिवीजन है जो कि अभी बिल्कुल लेफ्ट से शुरू हो रहा है, ध्यान दीजिएगा अब ये 5% दूर से शुरू हो रहा है। तो this is Margin left property. तो ये हुई, प्रोग्राम को किया मैंने सेव। प्रोग्राम सेव करने के बाद यहाँ किया रीलोड। बॉक्स मॉडल में हमने समझा कि प्रॉपर्टीज होती हैं width, height, Padding, Margin and Border, और ये सब एक दूसरे में ऐड होती है। तो जब भी आप Height या Width दें, इन सबको ध्यान में रखते हुए चलें कि ये ऐड होने वाले हैं। तो यदि आप इतना चौड़ा डिवीजन चाहते थे कि 70 परसेंट की ही Width में समाये, तो अगर हम दे रहे हैं कि Padding 10-10 परसेंट की दे रहे हैं तो हमें Width देनी थी 50 परसेंट। Then margin left और Margin राइट भी हम 5-5 परसेंट की दे रहे हैं तो हमें Width देनी थी 40 परसेंट। तो this was all about CSS box model जो इंक्लूड करता है Width, Height, Padding, Margin और Border को। मिलते हैं किसी अगले लेक्चर में किसी और इंटरेस्टिंग टॉपिक के साथ। Thank you.